असलाम अलेकूम आज मैं बना रही हूं फ्रूट केक वह भी गैस पे तो चलिए सबसे पहले गैस जो है यह सबसे छोटा वाला गैस है और बिलकुल लो फ्लेम करके मैंने एक दवा रख दिया यह पुराना दवा है और एक स्ट्रेंड रख देती हूं उसके बाद मैं इसे प् रख देंगी यह दो से तीन चमच है इसको एक साइट पे रख दें और फिर मैं एक पोल ले लिए और इसमें मैं आड करूंगी दो कप जो है भर के आप जो भी जिससे भी आप मिजर्मेंट लेते हैं ना कटोरी से लो या जिससे भी वह उसी से आधा लेना उसका पानी ठीक पहरे तो आपको ड्राइ लगेगा लेकिन फिर अच्छा से बीट कर लिजेगा तो यह आपका जो है स्मूध जो है यह बैटर बन के तयार हो जाएगा देखे कितना स्मूध है तो यह मैंने अच्छा से बीट कर लिया मैं बीटर से नहीं बीट कर रही हूं विस्क से कर रही किजिएगा वह भी बिना यूज किये हुए मस्टर्ड ओयल नहीं डालना है यह इमल्शन था मेरे पास तो यह हाफ टीस्पून में एड की इस इसका टेस्ट जो है ना बहुत अच्छा आता है तो यह भी आप एड कर लें और अगर आपको मैदे से बनाना हो तो कॉमेंट में जरूर बताना मैं उससे भी वीडियो बना कर आपको दिखाऊंगी तो मेरे पास प्रेमिक्स है यह इजी होता तो मैं इससे बनाती हूं तो अब इसमें मैं क्या करूंगी कि एक टिन ले लिया मैंने यह आट इंच का टिन है और इसमें ग्रेस कर लेती हूं आपके पास इस इस शेप का कुछ भी बरतन हो मैं स्टील वाले में भी बनाती हूं और यह टीन है तो मैं इसमें बना ले रही हूं तो इसमें एक बटर पेपर लगा देती हूं और इसके बाद जो है इसमें मैं अपना टूटी फ्रूटी वो डाल ले रही हूं इसके बाद हमें जो है न व मुझे थोड़ा कम लग रहे हैं मैं थोड़ा थोड़ा और डाल दी तो कुछ मैंने बचा भी लिया है उपर से गर्णिशिंग करूंगे तो यह बैटर जो है मैं इसमें डाल ले रही हूं और अच्छा से डालने के बाद इसे स्प्रेड कर लें यह स्प्रेड तो खूदी हो जाएगा आप इसे डालने के बाद अच्छा से इसे चार से पांच बार पटक लें और बस आपका यह बैटर जो है अच्छा से सेट हो जाएगा देखिए इस तरह से आपको टैप टैप कर लेना है और इसके बाद जो है मैंने जो टूटी फूटी बचा रखी थी उसे मैं अब इसे घर पर बनाओगे न तो आप मार्केट का केक भूल जाओगे यह क्रीम वाले केक से भी जाद अच्छा होता है तो अब इसे क्या करना है कि हमें गैस जो प्रिहिट मैंने करने के लिए रखा था न तवा उस पे ही हमें इसे ले जाकर रख देना है और एक पतीले से कवर कर दें और इसको कुक होने में 45-50 मिनट्स लगते हैं ठीक है तो अब मैं इसे एक पतिले से कवर कर लिए हूँ वह इस टाइप के हैं और एक पत्थर जो है वह मैं रख दूंगी क्योंकि मेरे पास एक पत्थर है तो मैं वह रख रही हूँ अगर आपके पास कुछ और हो बट्टा हो तो आप बट्टा रख लें या फिर आपके पास भी पत्थर हो तो आप पत्थर रख लो ठीक है ना इस तरह का देखिए इस तरह का है तो मैं इस पर रख ले रही हूँ और यह बट्टा है आप इस तरह का भी आप यूज कर सकते हो ठीक है तो अब जो है यह 45-50 मिनट हो चुके हैं इसे बेक होते हुए तो अब चलिए पत्तर हटा के चेक कर लेती हूं और आपको दिखाती हूं ये केक कैसे बने हैं तो ये देखिए आपने जब देखा था तो इसका लेवल कितना नीचे था अभी फूल करिए कितना ऊपर आ गया है और दिखने में य यतना टेस्टी लग रहा है अच्छा लग रहा है तो तुथ्पिक के हल्प से चेक कर लें ये देखिए तूथ्पिक जो है बिल्कुल ड्राइए है इसमें वह बैटर नहीं आया है तो ये इससे ही पता चलता है हमारे केक बेक हो चुका है तो ये मैं आपको सामने से दिखा होने के लिए रखती थी और जब यह ठंडा हो गया तो इसे मैं डी मोल्ड कर ले रही हूं तो आप गरम-गरम कभी ना निकाले आप ठंडे होने पर ही डी मोल्ड करें और अब मैं बटर पेपर इसका रिमोफ कर दी और यह देखी यह कितना स्पॉंजी बना है और एक चीज मै बता रही हूं यह जो केक आपको टूटा हुआ नजर आ रहा है ना तो यह कभी पी हम लोग गैस बनाते हैं ना तो यह थोड़ा सा उपर का जिस वो लेर है ना थोड़ा सबस कीला रह जाता अब कितने ही देर पकाओ लेकिन यह मैंने नोटिस नहीं किया है शायद मैं स्टी लगता है तो आप जरूर ट्राइ करना ओके यह काटके मैं दिखा देती हूं आपको इसकी स्पॉंजिनेस और देखिए इसमें जाली भी कितने अच्छे बने में ना देखिए यह बिल्कुल लाइट वेट होता है प्रेमिक से बना होगे ना तो बहुत अच्छा होता है वै झाल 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 झाल